चीन का आर्थिक केंद्र माना जाने वाला शंघाई शहर एक बार फिर से कोरोना वायरस की चपेट में आ गया है। चीन की सरकार ने कोरोना पर काबू पाने के लिए शंघाई शहर में बेहद सख्त लॉकडाउन लगाकर एक करोड़ लोगों को घरों में रहने के लिए मजबूर कर दिया है। उधर चीन के इस लॉकडाउन से दुनिया भर की टेंशन बढ़ गई है। चीन में कोरोना को रोकने के लिए यह सख्त लॉकडाउन ऐसे समय पर लगाया गया है जब दुनिया अब इस महामारी के साथ जीना सीख चुकी है। कोरोना के ओमिक्रोन वेरिएंट से दुनिया भर में उतनी घबराहट नहीं है जितना कि चीन परेशान है। चीन ने कोरोना से बचने के लिए शंघाई शहर में लॉकडाउन लगा दिया है, लेकिन ड्रैगन के इस फैसले से दुनिया की टेंशन बढ़ गई है। आइए समझते हैं पूरा मामला। चीन के इस सख्त लॉकडाउन की नीति से दुनिया की अर्थव्यवस्था और वित्तीय बाजार संकट में जा रहे हैं। वे भी तब जब रूस और यूक्रेन में युद्ध चल रहा है और दुनिया में महंगाई आसमान छू रही है। चीन ने शंघाई में व्यापक टेस्टिंग शुरू की है। चीन के इस ऐलान से दुनिया भर में खलबली मच गई है। तेल के दामों में तेजी से गिरावट आई है। व्यापारियों को यह डर है कि इस लॉकडाउन से डिमांड में कमी आ सकती है। चीन एक बड़ा तेल आयातक देश है और हर दिन एक दशमलव एक करोड़ बैरल तेल को खरीदता है। इसके अलावा शेयर बाजार भी लॉकडाउन के ऐलान से गिर गया है। चीन का शंघाई शहर न केवल अपनी विशाल आबादी की वजह से बल्कि अपने वित्तीय और आर्थिक संबंधों की वजह से दुनिया के लिए महत्वपूर्ण है। दुनिया की फैक्ट्री कहे जाने वाले चीन का शंघाई शहर देश के कुल आर्थिक आउटपुट का चार फीसदी है। चीनी अर्थव्यवस्था का बड़ा हब होने की वजह से इसका अप्रत्यक्ष असर बहुत ज्यादा हो सकता है। लॉकडाउन की वजह से यह निश्चितता फैल गई है कि चीन अब कोरोना के खिलाफ जंग में आगे क्या करेगा। यही नहीं, शंघाई में लॉकडाउन की वजह से चीन के आर्थिक विकास दर को भी खतरा पैदा हो गया है, जो कि पांच दशमलव पांच प्रतिशत की दर से बढ़ रही है, जो कि पिछले तीन दशक में सबसे कम है। चीन के एक विशेषज्ञ हू का कहना है कि अगले कुछ सप्ताह में कोरोना वायरस पर काबू पाने की संभावना है, क्योंकि लॉकडाउन प्रभावित है, लेकिन इसका देश के विकास पर पूरे साल बहुत ज्यादा असर पड़ता है, क्योंकि लॉकडाउन बहुत खर्चीला है। यह लॉकडाउन ऐसे समय पर लगाया गया है जब देश में रियल एस्टेट सेक्टर बहुत बुरे हालात से गुजर रहा है। चीन के इस संकट से दुनिया इसलिए टेंशन में है क्योंकि कहीं सामानों की आवाजाही लॉकडाउन की वजह से प्रभावित ना हो जाए। अगर ऐसा होता है तो दुनिया में सामानों की कीमत और ज्यादा बढ़ जाएगी। एन बी टी ऑनलाइन की रिपोर्ट।